दोस्तों राज कपूर के सबसे छोटे बेटे राजीव कपूर का निधन हो गया है। राजीव कपूर 58 साल के थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक सुबह हार्ट अटेक पढ़ने के बाद रंधीर कपूर उन्हें तुरंत अस्पताल लेकर गए थे। लेकिन जब वो अस्पताल पहुँचे तो डॉक्टर्स ने उन्हें मृत घोशित कर दिया। बॉलीवुड में राजीव कपूर एक फिल्म निर्मा था, फिल्म निर्देशक और अभिनेता के रूप में जाने जाते थे। उन्होंने अपने पिता राज कपूर के डायरेक्शन में बनी फिल्म राम तेरी गंगा मैली में साल 1985 में डेब्यू किया था। इसके बाद वो कुछ फिल्मों में नजर आये। उन्हों की आत्मा को शांती प्रदान करें।